नमस्कार, inkhabar में आपका स्वागत है। मैं विद्याशंकर तिवारी हूँ। देश की पहली महिला वित्त मंत्री जब बजट पेश कर रही थी तो कई चीज़ें देखने लायक थी। सबसे पहले तो उनके हाथ में जो है ब्रीफकेस नहीं इस बार दिखा था। अब की बार वो फोल्डर में लेकर के बजट को निकली थी। जिस कलर की साड़ी पहनी हुई थी लगभग उसी कलर से मिलता जुलता हुआ वो फोल्डर था। माना यह गया कि वो अंग्रेज़ों के ज़माने से जो सिस्टम चला आ रहा है, जो ट्रेडिशन चला आ रहा है, उस ट्रेडिशन को हम बदल रहे हैं। ठीक इसी तरह से Nirmala Sitharaman बार बार अपने बजट भाषण में Blue economy शब्द का इस्तेमाल कर रही थी। Blue economy, Blue economy, ये Blue economy क्या होता है और क्यों इसका इस्तेमाल कर रही है? तो मैं इसके पहले कि Blue economy के बारे में बताएं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब दुनिया में जाते हैं, कहीं कोई उन्हें मंच मिलता है तो दो चुनौतियों का जिक्र करना वो नहीं भूलते हैं। एक वो आतंकवाद का जिक्र करते हैं और दूसरा पर्यावरण का जिक्र करते हैं। तो ये जो Blue economy है वो पर्यावरण से जुड़ी हुई है। है क्या कि भारत जो है तीन तरफ समुद्र से घिरा हुआ है और जितना जल मार्ग, जितना भी भारत का व्यापार होता है वो जल मार्ग से लगभग 90% तक होता है। तो इस जल मार्ग की खासियत क्या है कि इसमें एक तो खर्च कम आता है और पर्यावरण को नुकसान कम होता है, इसीलिए इसको Blue economy बोला जाता है। अब ये शब्द पहले कहाँ से आया और क्या इसके और इसमें क्या इसके निहितार्थ हो सकते हैं, ये दो बातें तो हो गई। तो 2010 में गुंटूर पॉली की एक किताब आई थी, the blue economy 10 years 100 innovations 100 millions jobs, और इस किताब के आने के बाद Blue economy जो है चर्चे में आया। नीति आयोग ने भी जब अपना विजन पत्र तैयार किया तो उसमें Blue economy को जगह दी। तो और अब इसमें क्या-क्या चीज़ें शामिल होती है, तो एक तो पहली बात हो गई कि समुद्री क्षेत्र पे जो है आपकी अर्थव्यवस्था आधारित होगी, व्यापार जो है उसी समुद्री रास्ते से ज़्यादातर होगा जो अभी भी हो रहा है। दूसरा जो है इसमें कचरे को निपटान की समस्या का समाधान भी होता है और टिकाऊ विकास को सुनिश्चित किया जाता है। इसमें बड़े पैमाने पे जो समुद्र से व्यापार करते हैं वो तो करते ही करते हैं, खास जोर जो रहता है इसमें वो खनिज पदार्थ और समुद्री उत्पादों पे रहता है। तो ये दो चीज़ों से जुड़ा हुआ है, एक कि हम परिवहन माल की आवाजाही कैसे करते हैं, कैसे व्यापार करते हैं, और दूसरा पर्यावरण, परिवहन और पर्यावरण। तो इसमें पर्यावरण का विशेष ध्यान रखते हैं। वैसे यूँ भी आ, आप देखेंगे कि इस बजट में जो है पर्यावरण को लेकर के कई चीज़ों का जिक्र है, जिसमें से ई व्हीकल्स को लेकर के सबसे ज़्यादा जोर दिया गया है। ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर नितिन गडकरी ने बहुत पहले कहा था कि 3-4 सालों के अंदर जो है ये जितने डीजल और पेट्रोल आधारित गाड़ियां हैं उसको हम फेज आउट करेंगे और ई व्हीकल्स पे आएंगे। तो ई व्हीकल्स के लिए इन्होंने क्या किया है कि इस बजट में कि 1.5 लाख रुपए का इसमें रियायत दी है कि यदि आप ई व्हीकल्स खरीदते हैं तो इसका जो ब्याज आएगा उस पर 1.5 लाख की आपको छूट मिलेगी टैक्स में, और उधर ई व्हीकल्स खरीदने पर लोन में भी छूट की व्यवस्था की गई है। तो एक तो ये पर्यावरण को सुधारने के लिए इधर इधर व्यवस्था की गई। और दूसरा Blue economy में जो है पर्यावरण पर विशेष जोर रहेगा कि कैसे जल्दी से जल्दी पर्यावरण को ठीक किया जाए। तो चूंकि सड़क मार्ग से जितना भी व्यापार होता है, ट्रकों की आवाजाही होती है ना, उसमें जो है पोल्यूशन बहुत ज़्यादा होता है। तो ये है Blue economy का इनका कंसेप्ट और इसीलिए Nirmala Sitharaman बार बार इस चीज़ का जिक्र कर रही थी Blue economy की। चूँकि नरेंद्र प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की नीतियों की जितनी आलोचना की जाए, उनका अपना एक विजन है और कई चीज़ों में वो लगातार बदलाव कर रहे हैं और ठीक उसी तरह से उनकी वित्त मंत्री ने भी अपने हिसाब से बदलाव करने की कोशिश की है। लेकिन सबसे का, काम जो चुनौतीपूर्ण है वो चुनौतीपूर्ण है कि जो भी घोषणाएं हो रही हैं उनको ज़मीन में उतारना। जैसे मान लीजिए कि आप पाँच साल में एक लाख पच्चीस हज़ार किलोमीटर सड़क बनाने की बात कर रहे हैं तो ये बन जाता है कि नहीं बन जाता है। 2022 तक आप सबको छत देने की बात कर रहे हैं, सबको एलपीजी दे, देने की बात कर रहे हैं, सबको बिजली देने की बात कर रहे हैं। 2024 तक जो है सबके घर में नल टोटी के थ्रू आप पानी पहुंचाने की बात कर रहे हैं, स्वच्छ जल। अब ये ये का बातें तो एक एक सेंटेंस की है पूरी, लेकिन इसको पहुंचाना और इसको इम्प्लीमेंट कर जाना, यदि ये इम्प्लीमेंट कर गए तो वास्तव में न्यू इंडिया बन जाएगा, और यदि इम्प्लीमेंट नहीं किए तो फिर ये बातें हैं, बातें तो होती रहती हैं। तो बजट में जो भी इस तरह की जानकारी है इस पर हम बने हुए हैं और क्या-क्या निकलता है, यदि कोई ऐसी जानकारी और मिलती है तो फिर हम उसे लेकर के हाजिर होंगे। आप देखते रहिए हमारा digital channel InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।